कभी कभी मन में इतनी सारी चीज़ें चल रही होती है ना कि हमें समझ में नहीं आता क्या करें। मन एकदम अशांत सा हो जाता है। ना तो ये समझ में आता है कि हमें क्या करना चाहिए और ना ही ये समझ में आता है कि हमें क्या नहीं करना चाहिए। किसी से बात करने का भी मन नहीं करता है और चिड़चिड़ापन भी बहुत रहता है। क्या आपके साथ होता है ऐसा? अगर आपके साथ होता है ऐसा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी टिप्स लेकर आई हूँ कि जिनको आप फॉलो करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ना ही आपका मन अशांत रहेगा और ना ही आप परेशान रहेंगे, क्योंकि मन शांत रहता है तो कोई प्रॉब्लम सामने आती ही नहीं है, है ना? मानेंगे ना ये बात? तो फिर चलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपका मन एकदम शांत होगा। अगर वीडियो को स्किप करेंगे ना तो मन फिर अशांत हो जाना है आपका। <laughs> तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन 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 अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन है पास में, उसको भी प्रेस कर दीजिए और प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक का बटन होता है उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि पता है आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलेगा, जिससे कि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी और हेल्पफुल वीडियो ला सकती हूँ। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना देर किए हुए।
अगर मन अशांत रहता है तो हम ना तो कुछ सोच पाते हैं और ना ही कुछ बातें समझ पाते हैं। हमें ये भी समझ में नहीं आता कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। कभी-कभी मन में कई सारी चीज़ें चल रही होती हैं, इससे मन काफ़ी अशांत हो जाता है। कैसे आप अपने मन को शांत कर सकते हैं, चलिए देखते हैं इस वीडियो में। अगर आपका मन अशांत है तो आपको गहरी सांस लेनी चाहिए। जब भी आपको लगे कि आपका मन बहुत ज़्यादा अशांत हो रहा है तो आपको लंबी और गहरी सांसें लेनी है। इससे आपका मन थोड़ा शांत हो जाएगा और आपको काफ़ी अच्छा महसूस होगा। अगर आपका मन बहुत ज़्यादा अशांत रहता है तो आपको रोज़ाना योग करना चाहिए। योग करने से आपका आधा तनाव दूर हो जाता है। आपको योगा को कम से कम 30 मिनट का समय ज़रूर देना चाहिए। थर्ड नंबर पर जो चीज़ आती है वो आती है सकारात्मक विचार। कभी-कभी इधर-उधर की कोई बात गलत नहीं सोचनी चाहिए। आपको हमेशा नकारात्मक सोच से बचना चाहिए। आपके मन में हमेशा सकारात्मक विचार ही आने चाहिए। मन को शांत करने के लिए आपको वही करना चाहिए जो आपको पसंद हो। इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी और आप काफ़ी बेहतर महसूस करेंगे। इन सब के अलावा एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही कारगर उपाय है जो कि है दोस्तों के साथ घूमना। अगर आपका मन बहुत ज़्यादा अशांत हो रहा है तो आपको अपने दोस्तों के साथ घूमना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए और कहीं घूमने जाना चाहिए। आपको जो भी खाना पसंद हो वो खाना चाहिए। तो कैसी लगी आपको आज की वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.